बिस्मिल्य रहार माल वेखिम, असलाम लेकुम फ्रेंड आप देख रहे हैं CAC Guide Official YouTube चैनल and CAC Guide Official.com वेब साइट तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपने हमारा अभी तक CAC Guide Official पेज, Facebook पेज लाइक नहीं किया हुआ तो वो लाइक कर लीजेगा, क्यों? वो मैं इसकी रिजन आगे जाके बताने वाला हूँ CAC Guide Official पेज, उसके बाद चलिए स्टार्ट करते हैं CAC Guide Official पेज, उसमें Google में आके टाइप करना है पहले ही लिंग को कर देना है, आपने ओपन जैसे ही पहले लिंग को आप ओपन करेंगे आज हम डिसकस करने वाले हैं जी, Chonking University की President Scholarship के बारे में और उसकी Provisional Scholarship के बारे में तो चलिए पहले इस पे डिसकस करते हैं Chonking Post and Telecommunication की President Scholarship और इसके बाद प्रविजनल, तो यह अथार्टी है, जी, Chonking University of Post and Telecommunication प्रविजन स्कॉलर्शिप दे रहे हैं, जी, Chonking University of Post and Telecommunication University का ने में, Master, PhD और Undergraduate सब के लिए है स्टाइपेंड जो है, 6000 सालाना, सब कुछ फ्री होगा, 6000 सालाना Undergraduate के लिए प्रविजन के लिए होगा, और 3500 RMB पर मत, PhD वालों के लिए होगा, इकोल टो CSC, PhD के लिए तो बहुत अच्छी अच्छी अपर्चुनिटी है, सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन अप्लाइन है, इनकी 15 में, 15 में इसकी लास्ट डेट है, लेकिन आप अभी से अप्लाइए कर ली यूएस्टी जी की, तो उन्होंने यूएस्टी जी पॉर्टल ही बंद कर दिया है, कोई बंदा भी लॉग इन या साइन अप नहीं कर सकता, जिन्होंने अप्लाइए कर दिया था, वही सिर्फ स्टेटस अपना चेक कर सकते हैं, सारे स्टूटेंट्स अप्लाइए कर सकते ह ठीक है यहैं फिल करना है मैं इसको इसको डेमो आपको इसी वीडियो में बटा दूगा कि आपने करना कर तो थोड़ी बहुत में यहाँ लिखी होई समझ ना उसके बाद क्या करना है सचौंकिंग का President Scholarship आपने क्या करना है इसको Download कर लेना है इस फॉर्म को ये फॉर्म मुम्किन है कि Download ना हो ठीक हो गया जी तो आपने क्या करना है चले जाना है CAC Guide Official जो हमारा CAC का पेज है इस पे आ जाना है ये चॉंकिंग उनस्टी पोस्ट एंटेली कमूनिकेशन President Scholarship की ये फाइल है पड़ी यहाँ पे आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं ठीक हो गया जी इसको डाउनलोड कर रही जीगा ये डाउनलोड हो गई और इसके बाद हम दुबारा चलते हैं जी इस पे फॉर्म वो फिल करने कैसे करना है मैं उसका भी सामने आपको दिखा गया यहाँ पे भी लाइक कर सकते हैं और आ सकते हैं ओके हो गया जी इसके बाद डाकॉमेंट कौन कों से रिक्वाइड हैं पहले तो आपने उसका सी चौंक इंडियूस्ट्य पोस्ट एं टेली यह ओफ फॉर्ट्स पाष्पोर्ट होना चाहिए मार्च 30 2021 मतलब दोयाजारी मिलिए पोले के सदब्सक्राइड को एसके पास अगर है तो छोड़ड़ें अदरिक डाकूमेंट में लाइक अग्सप्ट्टिस लेटर है तो वो अच्छ करदें नहीं है तो कोई मसला नहीं है कोई और कोई certificate achievements ठीक हो गया जी यह हो गया अब मैं आपको पहले तो बता दूँ इसका जो इसका फॉर्म है जो इसका प्रेजने स्कॉलर्शिप का फॉर्म है उसके बारे मैं आपको बता देता हूं जो आपने करना है यह बहुत ही simple form है इसमें क के बाद यह आपने कहां पर document series receive करने है वो सारा address educational background में आपने highest to lowest करनी है मतलब पहले master की फिर बैचलर की फिर intermediate करनी है तो नहीं तो सिरफ अगर master के लिए apply कर रहे है तो बैचलर की काफी है employment card में अगर कुछ है तो ठीक है नहीं तो खाली छोड़ दें language proficiency आपने देख दे नन पर करना है तो इसको select करें box को उसके बाद insert कर दें insert के बाद symbol पर select कर दें और check का निशान लगा दें no ठीक हो गया इसके बाद क्या है जी English proficiency आपने क्या कर देनी excellent ये एसे insert पर option पर click करके symbol के option पर click करके symbol okay इसके बाद tick पर click कर दें ठीक है इसी तरह आपने करते जाना सारी चीज़े साइन कैसे करने हैं आखर में वह मैं एक वीडियो बना चुका हूं मुकमल के साइन कैसे करते हैं वह आपने यहां पर कर देने हैं यह बाद सारी चीज़े सिंपल हैं यहां पर आपको यह कहेगा study plan आपको अपना डिस्क्राइब किजिए वह तीन चार लेनों कोई issue नहीं है ठीक हो गया जी उनकी वेब साइट से मिल जाएगा चाहिना चाहिना चौंकिंग यह पोस्ट ने टेली कमूनिकेशन की या अपने फादर की डिटिल देना चाहिए तो वह भी दे सकते हैं फैमिली मेंबर की इंफरमेशन में स्पाउज फादर मादर अगर है तो अगर शारी चुदा है तो ठीक हो गया नहीं तो मदर और फादर की डिटेल दे सकते हैं ओके हो गया जी यह सारे डाकुमेंट्स फिर आपने जो जो अटैच किया होंगे यहां पे यहां पे वही सीमल इंसर्ट पर क्लिक करके आप इसे चेक करते जाएं ठीक हो गया सारे पॉइंट की तरफ यह हो गया फॉर्म इसके यह जो ऑनलाइन उनस्टी का पोर्टल है यह फॉर्म मैं आपको इसी वीडियो में बताता हूँ पहले मैं आपको यह बता दूँ के आप और कौन सी स्कॉलर्श है चौंकिंग उनस्टी आफ पोस्ट एंटेली कमुनिकेशन म्य मुशिपल गॉर्मेंट मयर स्कॉलर्शिप जो चौंकिंग की तरफ से होती है उनके प्रविंस या जो भी है ठीक है वहां से यह अच्छी अपर्शुनिटी है यह अगर आप देखना चाहें तो वह भी अच्छी थी अगर आप फ्री में पढ़ना चाहते हैं लेकिन अगर उससे बी अच्छी जिसे कहते है ना आप वालिटी समझ लें कि की स्कॉलर्शिप बगर करना चाहें तो यह है इस चौंकिंग यूस्टी आफ पोस्ट टेली क्मॉनिकेश्टी में वही इस्टि की यूपीटी अंडर्ग्रेड द्मास्टर पी एडी के लिए है पीडी के लि येडी के लिए वैसे आप कर सकते हैं, मास्टर के लिए 30,000 है 30,000 है 30,000 आइधिंक बारा पर डिवाइड करें, पची सो और अरेंबी पर मंत का बंता है, ठीक है 25,000 है ये तीस और ये 25,000 है 25,000 आरेंबी पर ये ये बैचलर वालों के लिए ये एक साल के लिए होगा फिर आगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी हुई तो अगले साल भी आपको करेंगे इसी स्कॉलर्शिप को, ओके हो गया जी, 15 मैस की लास डेट है, कोई डाकुमेंट से अट नहीं करने, कोई कुछ नहीं करना, सारे स्टुएंट्स अप्लाइ कर सकते हैं, बैचलर के लिए, एट लिमेस, वही है, सारे रिक्वार्मेंट्स, सब कुछ वही है, इसमें क्या है, ये तो C.S.E. का कह रहा लेकिन ओ भी करना चाहें, आपकी मर्जी अगर दोनों के लिए करना चाहें, ठीक है, ये फार्म तो फिल हो गया, ठीक है, दोनों के लिए, ये ये जो दूसरा फार्म होता है, अप्लिकेशन फार्म फार सीक्यूट्य यह वहाँ पे प्रेजिएंस स्कॉलर्शिप के लिए तो यह आपने कहां से डाउनलोड करना है यह भी यहां पर दिया गया है यह देखें चौंकिंग युश्टिया पोस्ट ने टैली कमूनिकेशन यह हमारे CSE पे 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 पेज़ पे यहां पर आपके डाउनलोड कर सकते हैं हो गया तो इसके बाद डाकुमेंट सारे सारे चीजें सब रिक्वार्मेंट वहीं हैं कोई चीज नहीं नहीं है तो डाकुमेंट सेंड कहां पर करने उसके भी यह जो चौंकिंग की प्रेजिन स्कॉलर्शिप थी उसके उस पे भी आपने इस एमेल पर डाकुमेंट सेंड करन प्लस पास्पोर्ट ने प्लस नेशनलिटी प्लस अप्लिकेशन सब्जेक्ट तो यह आपने कर देना है ओके हो गया जी यह सारी चीजें सब चीजें हो गई अब मैं आपको दोबारा उसके उस पे लेकर जाता हूं उस स्कॉलर्शिप के लिए इसमें इसमें क्या लिखना है आपने जो आप इमेल सेंड करनी है अपने ठीक है तो यह इमेल यहां पर आपने सेंड करने डाकुमेंट अड्मिशन डाट एट सी क्यू सिर्फ आपने ऊपने एमेल करने है सारे डाकुमेंट इहां पर अंल इसमें आपने और सेंद चैंज होगा और और कुछ नहीं थीख हो गया जी अब हम चलते हैं इस पर आपने क्या कर देना है यहां पर यहां पर आउन-लाइन application पे किलिक उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर दो option है, तो आपने क्या कर देना है, self sponsored पे click कर देना है, यह नहीं कि आप self पे करेंगे, आप self पे ही आप का admission होगा, नहीं कि आप form send करेंगे डाकुमेंट के साथ ये वाला फॉर्म जब फिल होगा इसका ओनलाइन अप्लिकेशन प्रोटल का ये फॉर्म प्लस वो जो स्कॉलर्शिप जिसके लिए आप अपलाई करना चाह रहे हैं या वह सीक्विटी प्रेजिट्ट स्कॉलर्शिप है या वह प्रविजिनल मेयर स्कॉ अब मैं आपको डाकुमेंट्स दिखाता हूँ औक कौन कौन से जरुरत हैं इसमें कोंड कोई अधर कोई ज्योरत नहीं यह व्यूच कर देता हूँ है बैक आगया बैक आने के बीसिरफ आपको दिखाने के जाएच करने सिंडिफेट, वही सारी थीज़ार ठीक हो गया जी, अज़ाओं अगर आप जाएच करना चाहें जो फॉजार यह आऩं यह वाले है यह वाले ell की खिल के यह भी कर सकते हैं लेकिन कोई जरूरत नहीं गर आपके CAC की तीं स्कॉलर्श्चीं हो गई है तो परेजिदन सकॉलर्शिप की कोई लिमिट्ट नहीं है उस पे आप섯養 सकॉलर्शिप के लिए के लिए आगर मैं वैसे फार एकजम्पल कह रही हैं इवाँ बह решते हैं पहली बात तो यहाँ जाहें गहें तो क्रते हैं कोई मसला नहीं है ठीक होगी अच्छा तो एक चीज मैं भूल गया वो ये के आपको चौंकिंग की जो मेर स्कॉलशिप का अप्लिकेशन फारम फारम था वो कैसे आपने क्या करना है फिल करना है उसके बारे में थोड़ी सी इंफरमिशन मैं दे दूँ आपको यहां से आके आप डाउनलोड करेंगे यह फारम चौंकिंग उस्टी प्रिंसिपल मैं स्कॉलशिप इस पर कर देंगे ओपन कर लेंगे इसे जैसे आप ओपन करेंगे यह आप देख सकते हैं ठीक है यह फारम बिलकुल सिंपल है कोई इसमें यह सारे का सारा वैसे ही है जैसा मैंने आपको प्रेजिदेंस कॉलशिप के लिए कहा था अभी जो कहा है वही है सेम टू सेम वही है कोई चीज़ें इसमें नहीं नहीं है सब कुछ वही है ठीक हो गया जी यह सारे चीज़ें आपने क्या करने है signature करके आपने क्या कर देना है उनको send कर देने और कुछ भी इसमें required नहीं है ओके हो गया जी hopes हो यह आपको वीडियो पसंद आई होगे मिलती है अगली वीडियो में दौाओं भी आत रिखेगा अलाहाफिस